Yono registration is allow for individual customer only, please check the customer type of account entered by you. For further clarification visit your nearest branch. दोस्तों इसका मतलब या क्या हुआ, ये error क्यों आया आपके पास, क्यों आया और ये error कैसे ठीक होगा, इसका सलूशन क्या है, आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी देने वाला हूँ। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो को स्किप नहीं करना है, वीडियो क्लास तक देखते रहना है, तभी आपका इस error का सलूशन मिल पाएगा। तो आइए जान लेते हैं इस error के सलूशन के बारे में, ये क्यों आया और इसका सलूशन क्या है। तो आइए जान लेते हैं। दोस्तों अगर आप इसी तरह की और भी जानकारियाँ हिंदी में पढ़ना चाहते हैं तो आपको अपना मोबाइल में गूगल ओपन करना है। गूगल ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर सर्च करना है T M K K P dot com, कुछ इस तरह से देख सकते हैं, T M K K P dot com, और इसे सर्च कर देना है। जिसे आप सर्च करते हैं आपके सामने हमारी ये ब्लॉग वेबसाइट ओपन हो जाएगी, जिस पर आपको बहुत सारी अच्छी अच्छी और बेहतरीन जानकारियाँ उपलब्ध कराई जाती हैं। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं Uttar Pradesh ration card list में अपना नाम कैसे देखें, इस तरह की बहुत सारी जानकारियाँ हैं जो कि आप हिंदी में पढ़ सकते हैं। मोबाइल से संबंधित बहुत सारी जानकारी इस पर अपडेट की जाती हैं। ठीक है दोस्तों, तो एक बार इस वेबसाइट पर विजिट ज़रूर करें। आपको यहाँ थ्री डॉट दिखाई दे रहा होगा, थ्री लाइन, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर मेनू आ जाएगा। आप जिस भी टॉपिक को सिलेक्ट करेंगे उससे संबंधित पूरी जानकारी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो एक बार वेबसाइट पर विजिट ज़रूर करें। तो चलिए आइए जान लेते हैं yono sbi का error के बारे में। Yono registration is allowed for individual customer only, please check the customers. ठीक है दोस्तों, तो इस error को ठीक कैसे करें यही आपको इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो इसके लिए दोस्तों कुछ नहीं करना है, सीधा आपको अपने होम ब्रांच में विजिट करना है। ऐसा error इसलिए आता है क्योंकि आपने अपना अकाउंट किसी मिनी ब्रांच में खुलवाया है या किसी टैनी के पास खुलवाया है। ठीक है दोस्तों, जिसके कारण ये error आ रहा है। और ये समस्या सॉल्व तब होगी जब आप अपने होम ब्रांच विजिट कर लेंगे, इसे अपना सेविंग अकाउंट में कन्वर्ट करवा लेंगे, उसके बाद ये error ठीक हो जाएगा। आप चाहें तो एसबीआई का योनो लाइट ऐप भी यूज कर सकते हैं। अगर आप एसबीआई में अकाउंट खुलवाए हैं, किसी टैनी में खुलवाए हैं, ठीक है दोस्तों, छोटे ब्रांच में खुलवाए हैं, कोई बात नहीं है। उसके लिए आपको क्या करना है, दो फोटो लेना है, अपना बैंक पासबुक लेना है, आधार कार्ड लेना है, पैन कार्ड लेना है, ये सभी चीज़ें लेकर के अपने होम ब्रांच में विजिट कर जाना है, जहां आपका ब्रांच का जो है मेन ब्रांच होगा। ठीक है दोस्तों, वहां पर चले जाना है।
और अपने बैंक अकाउंट को ट्रांसफ़र करवा लेना है, कन्वर्ट करवा लेना है सेविंग अकाउंट में। ठीक है दोस्तों, तो आप जो है yono SBI का पूरा फुल लाभ ले सकते हैं। तो दोस्तों यह वीडियो आपको कैसा लगा? अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करें। और अगर आप और भी इस तरह देख सकते हैं, यहाँ पर हमारी वीडियो ऑलरेडी डली हुई है, ड्राइविंग लाइसेंस और बहुत सारी वीडियो, तो आप चैनल पर क्लिक करके आप ये सभी वीडियो को देख सकते हैं। तो दोस्तों चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।